अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी ग्रेवी जिसका नाम है changezi chicken टंगड़ी कबाब। बहुत ही मज़ेदार, आहा डिलिशियस है टेस्ट में और बहुत ही बेहतरीन restaurant style बनती है और झटपट घर पर आसानी से हाजिर मसालों से बन जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी changezi chicken बनाते हैं। चलिए, यह है एक किलो तक की चिकन, वो जो तंदूरी के लिए हम मंगाते हैं लेग पीस, कमर के साथ जो कहते हैं लेग पीस एंड ऑल, वो वाली है एक किलो तक की, तकरीबन तीन बैठी है एक किलो में। मैंने धो लिया, चर्बी निकाल ली, अच्छे से पैट ड्राई कर लिया और उसमें इस तरीके से डीप स्लिट्स आगे पीछे मार लिए तीनों ये इसके ऊपर लेग पीसेस के ऊपर। अब ये आप चाहें तो लेग पीस नहीं लेना है तो आप चिकन ले सकते हैं। हाँ, साबुत चिकन जो मीडियम या स्मॉल छोटे पीसेस करवा के आप ले सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर है। आप लेग पीस लें या चिकन के जो हड्डियों के साथ पीसेस आते हैं वो लें। एक प्याले के अंदर वन थर्ड कप दही डाल दीजिए, इसमें डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार, एक छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आपका स्पाइसी हो तो कम डालिएगा, एक छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, ये घर में कूटा हुआ पिसा हुआ है आई I mean mean, और एक छोटे चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर, वन फोर्थ या आधा छोटा चाय का चम्मच काला नमक। यहाँ पर मैं डाल देती हूँ डेढ़ छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला, आप एक भी डाल सकते हैं छोटा चाय का चम्मच, आधा छोटे चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्च का पाउडर, चुटकी भर तंदूरी रेड फूड कलर, आधा छोटे चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए। और यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट एक टेबल स्पून डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ये सारे ये जो मैरिनेशन को बहुत अच्छे से वेल कोट कीजिए हमारी चिकन पीसेस के ऊपर, ऊपर नीचे आगे पीछे साइड पर। और ये जो स्पेशली जो आ, हमने कट्स लगाई हैं उसके अंदर बहुत डीपली अच्छे से मसाला लगा दीजिए आगे पीछे इसके अंदर। ढक कर फ्रिज के अंदर मैरिनेट करने दो तीन घंटे के लिए रख दीजिए, या फिर आप रात को रखेंगे, मतलब जिस दिन बनाना है उसके अगली रात को मसाला लगा के रख देंगे ढक कर फ्रिज के अंदर तो ज़्यादा बेटर रहेगा, लेकिन एटलीस्ट दो तीन घंटे का आप मैरिनेशन रखिएगा चिकन के ऊपर। अब एक कढ़ाई या फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। यहाँ पर मैंने चार मीडियम से हल्की बड़ी थी प्याज ली है, रफली काट कर डाली है। इसे बार बार चलाते हुए तब तक फ्राई कीजिए फास्ट आंच पर प्याज को, जब तक ये हल्का कलर चेंज होना शुरू नहीं हो जाती। उसके बाद डाल दीजिए, तकरीबन मैंने डाले हैं साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम टमाटर। अब मैंने इसे रफली चॉप करके यानी कि काट के डाल दिया है। चुटकी भर नमक डाल दीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हमें ये जो टमाटर है ना इसे सॉफ्ट करना है, तो मैं क्या कर रही हूँ, स्लो करके ढक कर इसे पाँच सात मिनट तक रहने देती हूँ। चलिए पाँच सात मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, पल्प हो चुका है टमाटरों का और अच्छे से नम हो चुके हैं। चूल्हे को कर दीजिए बंद और उसे ठंडा हो जाने दीजिए।
जब अच्छा कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तो मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए, बिना पानी डालकर इसे बहुत अच्छा पीस लीजिए ऐसे और इसे साइड पर रख दीजिए। अब हम चिकन पर आ जाते हैं फ्राइंग पर। दो तीन घंटे हो चुके हैं चिकन को, तो मैंने फ्राई पैन के अंदर तीन चार टेबलस्पून जितना मक्खन डाला है, थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और इसे मेल्ट हो जाने दीजिए। जब अच्छा मेल्ट हो जाए तो वेल कोट करी हुई हमारी चिकन के पीसेस हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए। अब यहाँ पर यह है कि फास्ट आंच पर चूल्हे को रखिएगा और चार पाँच मिनट तक पकने दीजिए। जब चार पाँच मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और पलट कर भी दो तीन मिनट तक फास्ट आंच पर पकने दीजिए। जो मसाला है उसके अंदर बच गया है वो मैं वेस्ट नहीं करूँगी और ये सारा जो मसाला है चिकन के पीसेस के ऊपर मैं इस तरीके से लगा देती हूँ, आप भी वेस्ट मत कीजिएगा। और जब दो तीन मिनट हो जाए तो इसे फिर से पलट दीजिए और पलटने के बाद चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर तकरीबन दस पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए। जब दस पंद्रह मिनट हो जाए तो फिर से पलट दीजिए और पलटने के बाद फिर से दस पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए, या तब तक पकाएं जब तक चिकन पूरी तरीके से गल नहीं जाती तब तक। अगर आपने लेग पीसेस नहीं लेके चिकन के पीसेस भी लिए हैं तो कोई बात नहीं, प्रोसीजर यही रहेगा। हाँ, अब आप देख सकते हैं इसके पीछे के साइड के भी पंद्रह मिनट हो चुके हैं। तो अब आप चाहें तो फास्ट पर उलट-पलट करके थोड़े डार्क स्पॉट्स और दिलाने हैं तो दिला सकते हैं, नहीं तो आप क्या कीजिए, तो ये जो आपका ये तवा हटा लीजिए और ग्रिलिंग प्लेट लगा दीजिए चूल्हे के ऊपर, डायरेक्टली फ्लेम के ऊपर हमारी ये जो तंदूरी है उसे, अ, थोड़े से अच्छे से ग्रिलिंग स्पॉट जैसे तंदूर कैसे करते हैं वैसे लगा दीजिए। मैं वैसा नहीं कर रही हूँ इस बार और मैंने यहाँ फ्राई पैन के अंदर ही अच्छे डार्क मार्क्स ले आ गई हूँ मैं। हमारी ये जो चिकन आप देख सकते हैं बढ़िया सी कलर भी आ गया है इसके अंदर। तो मैं इसका चूल्हा कर देती हूँ बंद और अब हम ग्रेवी बना लेते हैं। दो तीन टेबलस्पून जितना मक्खन डाल दीजिए वही कढ़ाई के अंदर जिसमें आपने अभी ये प्याज और टमाटर फ्राई किया था। थोड़ा सा तेल डाल दीजिए अपने स्वाद अनुसार, अच्छा मेल्ट हो जाने दीजिए। इसमें मैं एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ और इसे बहुत अच्छे से भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। अदरक लहसुन का पेस्ट भून जाए तो यहाँ पर ये जो हमने पेस्ट बनाकर रखा है प्याज और टमाटर का, ये डाल दीजिए बहुत अच्छे से। और चूल्हा फास्ट पर ही है, बहुत अच्छे से पहले चला लीजिए। चूल्हा मैंने स्लो किया अभी। थोड़ा नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर। ये डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चूल्हा स्लो पर ही और इसे ढक कर थोड़ा सा पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक मसाले थोड़े भुना नहीं जाते और तेल छूटने नहीं लगता, तब तक आप इसे भून लीजिए। चलिए कुछ देर बाद तेल छूटने लगा है तो यहाँ पर मैं फिर से और भूनूंगी। तो वन फोर्थ कप जितना पानी मैं मिक्सर जार के अंदर चलाकर डाल देती हूँ इसके अंदर और इसे एक बार चला लीजिए। मैं थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ स्पाइसी वाला, तकरीबन आधा छोटे चाय का चम्मच। ये मैंने लास्ट टाइम डाला नहीं था तो ये पहले उसी समय मसाले जब डाल रहे हैं तब डाल दीजिएगा। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर फिर से दम पर पकने दीजिए। चलिए कुछ देर हो गई है, आप देख सकते हैं तेल बढ़िया सा छूट चुका है।
यहाँ भुनाई इस कदर करिएगा कि जो हमारा मसाला है ना, पैन छोड़ने लगे, इस कदर भुनाई करनी है। तो आप देख सकते हैं बढ़िया सा पैन भी छोड़ने लगा है, तेल बढ़िया सा छूट चुका है, नीचे लग नहीं रहा है। चुटकी भर मैंने रेड फूड कलर डाला है थोड़ा सा बाज़ार जैसा फ्लेवर देने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया सा तेल भी छूट चुका है। मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ कप जितनी मलाई। अब आप बाज़ार की भी ले सकते हैं या घर की डाल सकते हैं, मैंने बाज़ार की ली है। और एक छोटा चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसे। अब जो चिकन पीसेस रखे हैं साइड पर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर तीनों को डाल दीजिए और बहुत अच्छे से वेल कोट कीजिए, फिर पलट भी दीजिए और पलट के वेल कोट कीजिए। अच्छा, ये जो तेल था थोड़ा मैं ये भी डाल रही हूँ, हल्का मसाला आप देख रहे हैं, मेरी थोड़ी आदत है मैं ये थोड़ा मसाला भी डाल देती हूँ, पर आपने नहीं डालना और आप छान कर तेल डाल सकते हो, ये टोटली आपके ऊपर है, ये आप आपके हिसाब से कर सकते हो। अब मैं बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लेती हूँ। अब चिकन को मसाले के अंदर चार पाँच मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए, मैंने ढाका नहीं था। थोड़ा सा बढ़िया सा पक जाएगी कि चिकन के अंदर मसाले का फ्लेवर आएगा और मसाले में चिकन का भी तो फ्लेवर आना चाहिए। तो देखिए बहुत अच्छे से तेल छूट चुका है। तो यहाँ पर मैं पानी डाल देती हूँ वो ग्रेवी के लिए। ग्रेवी आपने जितनी चाहिए, मैंने एक कप डाला है, आप डेढ़ कप भी डाल सकते हैं। बहुत अच्छे से चला लीजिए, नमक देख लीजिए, एडजस्ट करने जैसा लगे तो कर दीजिएगा। स्लो आंच करके इसे ढक कर पाँच मिनट तक पकने दीजिए। जब पाँच मिनट हो जाए तो खोल लीजिए और फिर ये जो हमारे चिकन के लेग पीसेस है ना, तो इसे पलट दीजिए। अब आपने अगर लेग नहीं ली और फ़र्ज़ करो सिर्फ आपने चिकन पीसेस लिए हैं, तो आप डायरेक्टली पाँच मिनट के बजाय सात मिनट आठ मिनट पका लीजिएगा और खोलकर फिर आगे की चीज़ें डाल दीजिएगा। ये मैंने पलट दिया। पलटने के बाद यहाँ पर मैं डाल देती हूँ दो तीन टेबलस्पून जितना भरकर मक्खन यानी कि मस्का बटर, तीन चार हरी मिर्चियों को स्लिट मारकर और थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। और इसे आप चाहें तो चलाना चाहें तो चला लीजिए, नहीं तो स्लो आंच करके बाकी का पाँच मिनट और मैं पकने देती हूँ। तो ये हो गया हमारा, पक गया है chicken changezi. बट मैं एक तड़का देना ज़रूरी है हमारा टांडे का, तो एक छोटी सी बाटी रखी मैंने, उसके ऊपर गरम कोयला रख दीजिए, क्विकली तेल घी या मक्खन डालें और ढक दें और बस दो तीन मिनट के लिए रखें। ओवर पावरिंग हमें नहीं करना है तांडा के, बहुत ज़्यादा ओवर पावर हो जाता है तो उसमें उसका फ्लेवर उतना नहीं चाहिए, तो बस दो तीन मिनट ही रखिएगा। यहाँ पर खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया मैं डाल देती हूँ। ये बन गई बढ़िया सी chicken changezi leg पीस कहिए, चिकन चंगेज़ी तंगड़ी कबाब कहिए, chicken changezi restaurant style कहिए। मैंने तो रो, रोटी यानी पराठे और रोटी के साथ सर्व किया था। आप चाहें तो रोटी पराठा फुल्का बटर नान रुमाली रोटी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है। खटास, नमक और स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा इस रेसिपी के अंदर। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगी है तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के अंदर बढ़िया सी मज़ेदार सी। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।